हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कोई भी ड्रेस का कलर कैसे चेंज करेंगे। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले यहाँ से हम photoshop ओपन कर लेते हैं। दोस्तों, बहुत सारे फ़ोटो में ऐसा ड्रेस है जिसके कलर आप दूसरे कलर में चेंज करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे। तो बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों ये photoshop में करना। तो सबसे पहले हम यहाँ से डबल क्लिक करके एक फ़ोटो ले लेते हैं। फ़ोटोज लेने के बाद यहाँ से ओपन करेंगे। इस तरह से देखिए दोस्तों, हमने एक फ़ोटोज ले लिए। इस फ़ोटोज में इस फ़ोटो का ड्रेस जो है रेड कलर का है। हम चाहते हैं कि रेड कलर किसी दूसरे कलर में चेंज हो जाए तो कैसे होगा। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है कि जाना है इमेज मेन्यू में। इमेज मेन्यू के बाद आपको जाना है एडजस्टमेंट के अंदर और यहाँ से जाना आपको लेना है रिप्लेस कलर। जैसे ही रिप्लेस कलर लेंगे दोस्तों तो यहाँ पर एक रिप्लेस कलर का डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा। ये डायलॉग बॉक्स आप देखिए बहुत ही अच्छी तरीका से। इसके बाद देखिए दोस्तों, इसमें ओके है, कैंसिल है, लोड है, सेव है। इसके नीचे देखिए दोस्तों ये आई ड्रॉपर है, इसका नाम है दोस्तों आई ड्रॉपर टूल। इसके बगल में है एड टू सैंपल, मतलब आई ड्रॉपर का ही है लेकिन आप एक से ज़्यादा सिलेक्शन करते हैं उसके लिए है। यहाँ से जो सिलेक्शन आप कर लिए हैं उसको हटाने के लिए अगर रिमूव करना चाहते हैं तो यहाँ से आप उस सिलेक्शन को रिमूव कर सकते हैं। तो दोस्तों तीनों ही सिलेक्शन का काम आता है। और यहाँ से आपको देख मतलब सिलेक्शन बोल सकते हैं और यहाँ से ही इमेज है। तो इमेज अगर आप देख के सिलेक्टिव करना चाहते हैं तो इमेज पर टिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि आई ड्रॉपर पे आपको एक बार क्लिक करके सिलेक्ट कर लेना है और इसको जिसका कलर आपको चेंज करना है उस कलर पे आई ड्रॉपर को क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। जैसे रेड कलर पे हम क्या करते हैं, क्लिक करते हैं। जैसे रेड कलर आप क्लिक करिएगा दोस्तों यहाँ पे सैंपल में आपको रेड कलर आ जाएगा। जैसे हम ब्लैक करते हैं देखिए ब्लैक आ गया। अगर हम वाइट करते हैं तो देखिए वहाँ पे वाइट आ जाएगा। तो इस तरह से आपको क्या करना है, रेड पे एक बार कलर क्लिक करना है ताकि हम रेड का किसी दूसरे कलर में कन्वर्ट कर सकें। इसके बाद दोस्तों यहाँ से नीचे देखिए इतना करने के बाद आपको एच यू ई दिया हुआ है, सेचुरेशन दिया हुआ या लाइटनेस दिया हुआ, ठीक। ये तीनों में पहले इसको आपको क्या करना है, इस तरह से आपको घटाना बढ़ाना है। जैसे आप घटाइएगा तो क्या होगा कि ड्रेस क्या होगा, चेंज होते दिखेगा आपको। जैसे कि हम देखिए यहाँ पे इस तरह से कर लें, थोड़ा सा हैंग कर रहा है दोस्तों। यहाँ से इतना करने के बाद आपको क्या करना है कि इस सेचुरेशन को आप चाहते हैं बढ़ाने के लिए, घटाने के लिए, तो आप बढ़ा घटा सकते हैं। इस तरह से देखिए, इस तरह से दोस्तों यहाँ पे इस तरह से दिखने लगा। आप चाहते हैं लाइटनेस को बढ़ाने के लिए तो आपको क्या करना है, थोड़ा काम धीरे धीरे करना दोस्तों, इस तरह से ज़्यादा स्पीड नहीं करना है। अगर आपका सिस्टम का प्रोसेसर अगर बढ़िया है तो आप बहुत स्पीड भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ से देखिए इस तरह से आपको फ़ोटो लगने लगा, मतलब पहले रेड कलर था, आप देखिए कोई दूसरा कलर आ गया है। तो इस तरह से बहुत ही आसान तरीके से कोई भी ड्रेस का कलर आप चेंज कर सकते हैं। चलिए हम एक और अलग कलर चेंज करके दिखाते हैं।
अब इसके बाद दोस्तों हम देखिए ई एच यू को है, हम धीरे धीरे इस साइड को क्या करते हैं, बढ़ाते हैं। आप देखिए कलर change हो रहा है। आपको जो कलर पसंद है वहाँ पे आपको क्या करना, ले जाके स्टॉप कर देना। देखिए अगर एक कलर अच्छा लग रहा है आपको तो एक कलर कर लेंगे। अगर आपको यहाँ से बढ़ाना है, इसको घटाना है तो आप घटा सकते हैं इस तरह से। तो जो भी कलर आपको अच्छा लगे वो कलर यहाँ पे इसको बढ़ा घटा के आप उसको ले सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। तो दोस्तों ये videos कैसा लगा आप कमेंट में ज़रूर बताएं। आज के लिए बस इतना ही।